एक नई उर्जा भरने वाला है अच्छा होता मैं इस पवित्र मिट्टी पर खुद आ करके आपके बीच सरीख होता लेकिन जिस प्रकार के नए नियमों में जीना पड़ रहा है और इसलिए मैं आज रूबरू ना आते हुए दूर से ही सही आप सब को प्रणाम करता हूँ इस पवित्र मिट्टी को प्रणाम करता हूँ इस बार तो कुछ समय के अंतराल पर मुझे दूसरी बार ये मोका मिला है आपके जीवन के इस महत्वपून आउसर पर आप सभी युवास साथियों को माता पिता को गुरुजनों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ साथियों आज एक और बहुत पावन अउसर है बहुत प्रेरणा का दीन है आज छत्रपती सिवाजी महराज की जन्मजन्ती है मैं सभी देशवाजियों को छत्रपती सिवाजी महराज की जन्ती पर बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ गुर्देव रविंदरनाट्य गोर्जी ने भी सिवाजी उत्षब नाम से बीर सिवाजी पर एक कभीता लिखी थी उन्होंने लिखा था कौन दूर शताब देर कौन दूर शताब देर कौन एक अख्यात दिबसे नाही जानी आजी मनार्थार कौन शोयले एरंडेर अंधकारे बसे हे राजा सिवाजी तब भाल उद्ध्यासियाए भावना तैत प्रभावत ऐसे चिल नामी एक धर्म राज्य पाशे खंड चिन विक्षिप्त भारत बंधे दिबामी यानि एक सताबदी से भी पहले किसी एक अनाम दिन मैं उस दिन को आज नहीं जानता किसी परवत की उंची चोटी से किसी घनेवन में ओ राजा सिवाजी क्या ये विचार आपको एक बिजली की रोश्री के तरह आया था क्या ये विचार आया था कि चिन भिन इस देश की धर्ती को एक सुत्र में पिरोना है क्या मुझे इसके लिए खुद को समर्पित कर रहा है इन पंक्तियों में छत्र पती वीर सिवाजी से प्रणा लेते हुए है भारत की एकता भारत को एक सुत्र में प्रणों का आवान था देश की एकता को मजबूत करने वाली इन भावनाओं को हमें कभी भूलना नहीं है पल पल जीवन के हर कदम पर देश की एकता अखंडित्ता के इस मंत्र को हमें याद भी रखना है हमें जीना भी है यही तो टागवर का हमें संदेश है